Hello friends, welcome to my channel. आज मैं जिस फूल के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगी वो है गजनिया फूल। ये गजनिया विंटर सीज़न का फ्लावर है और विंटर सीज़न में जब ये खिलता है तो इतना खूबसूरत लगता है कि मैं क्या कहूँ, एकदम दिल खुश हो जाता है। इस साल मैं टोटल बत्तीस गजनिया का फ्लावर प्लांट लगाई थी और वो सब अभी बड़ा होके एकदम फूलों से लद गया है। मेरे बगीचे को एकदम रंगा रंगीन करके रखा है। आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी एक फ्रूट बॉक्स में किस तरह से आप ये गजनिया का पौधा लगाइएगा। सॉइल मिक्सिंग के लिए मैं लेती हूँ एक पोर्शन गार्डन सॉइल, एक पोर्शन काउ डंग मैन्योर जो बहुत साल पुराना, एक साल कम से कम पुराना तो होना ही है, और आधा पोर्शन मैं लेती हूँ सैंड, दो मुट्ठी मैं मिलाती हूँ नीम का खली का पाउडर और एक चम्मच मैं देती हूँ डीएपी का जो ग्रैनुअल्स होता है वो। ये जो फ्रूट बॉक्स मैं ख़रीद के लाई थी बाज़ार से, फल दुकान से, उसको भी थोड़ा तैयार करना पड़ता है। चारों तरफ से पॉलीथीन का जो शीट होता है वो मैं सेलो टेप से लगा देती हूँ और नीचे जो पॉलीथीन है उसमें मैं देखिए पांच छेद मैं करके रखी हूँ कैंची से काट कर, वो पानी निकलने के लिए है। इस तरह से मैं बना लेती हूँ। और बॉक्स के तले में मैं पॉलीथीन के ऊपर एक इंच ग्रेवल्स बिछाकर ड्रेनेज सिस्टम को दुरुस्त करके रखती हूँ। अब देखिए जितना मैं सॉइल बनाई थी बॉक्स के लिए उसे भर दूंगी बॉक्स के अंदर। ऊपर से तीन इंच आप खाली रख सकते हैं। अब एक बॉक्स के अंदर चार पौधा आप मैक्सिमम लगा सकते हैं। चार पौधा ही आपका बढ़ के एकदम बॉक्स को पूरा भर देगा। ये छोटा-छोटा पौधा बाद में बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। देखिए चार पौधा मैं किस तरह से लगाए हूँ, जैसे कि खूब अच्छे से जगह मिले बॉक्स में चारों पौधा को। और दो बॉक्स में मैं लगाई हूँ चार चार आठ पौधा और उसमें मैं वाटरिंग भी कर दी। अब देखिए करीब डेढ़ महीना बाद का मैं सभी पौधा का पिक्चर आप लोगों को दिखा रही हूँ। सब बढ़ के एकदम बॉक्स में भर गया है और कली से भर गया है सभी पौधा, एक दो फूल भी खिलने लगा है। अब देखिए ये उसके बाद का दस पंद्रह दिन बाद का पिक्चर है और सभी फूल अब एकदम भर गया है मेरा पौधा सब में। अब आता है फर्टिलाइज़र का बात। फर्टिलाइज़र मैं बहुत ज़्यादा देती नहीं थी।
दस पंद्रह दिन अंतर अंतर मैं सरसों का खली का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो मैं बनाती थी और इसमें थोड़ा थोड़ा करके डाल देती थी। और एक जो चाय पत्ती का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है वो भी मैं बीच बीच में इंटरवल में डाल देती थी और उसी से मेरा पौधा एकदम देखिए कितना सुंदर बढ़ के एकदम फूलों से लद गया है। दोनों बॉक्स मेरा एकदम फूल से लद गया है। ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी लिंक। आप लोगों को अगर ज़रूरत हो तो उसी लिंक के ज़रिए आप लोग देख सकते हैं।
कीटनाशक के तौर पर मैं नीम ऑयल व्यवहार करती हूँ। एक चम्मच नीम ऑयल, सात आठ बूंद लिक्विड सोप एक लीटर पानी के अंदर मिला के खूब अच्छे से उसको थोड़ा सा हिला के सभी पौधों को मैं स्प्रे कर देती हूँ। इसी से मेरा कीट पतंग नहीं लगता है। पर डेली यहाँ चार पांच भौरा और मधुमक्खी आके भीड़ कर देता है और उसका आवाज़ से मेरा बगीचा एकदम गूंजने लगता है। बहुत अच्छा लगता है। देखिए, आप लोगों को मैं एक दो फूल के ऊपर मधुमक्खी दिखाई भी हूँ। पहले तो मुझे गजनिया फ्लावर के बारे में कोई आइडिया नहीं था, पर जब नर्सरी गई, वहाँ नर्सरी वाले मोबाइल में अपना फ़ोटो दिखाया गजनिया फ्लावर का, तो मुझे इतना अच्छा लगा कि मैं बहुत सारा पौधा खरीद के लाई और देखिए लगाने का बाद इतना अच्छा फूल खिल रहा है, लग रहा है मेरा मेहनत एकदम सफल हो गया है।
ये देखिए फ्रेंड्स, दो मधुमक्खियाँ फूल के ऊपर बैठकर मधु चूस रहा है। आपको मैंने पहले ही बताया था। और देखिए बड़ी अच्छा लगता है ये सब देखकर बगीचे के अंदर। Okay friends, gazania flower plant के बारे में मेरा जितना भी एक्सपीरियंस था मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा प्लीज़।